हेलो एसएल फैमिली, मैं हूं आपका दोस्त और इस वीडियो में आपका होस्ट प्रियांशु, नहीं रे बिट्टू सर भैया। अच्छा दोस्तों, तो अपन ने पिछली क्लास में हमारा द लास्ट लेसन, हमने अपने फर्स्ट लेसन में जो कि हमारा पार्ट है द लास्ट लेसन, उसको हमने पढ़ के खत्म कर दिया था। हमें समझ में आ गया था कौन था फ्रांस, कौन थे मिस्टर हैमल, क्या हुआ था एल्सेक एंड लॉरेन में, हमने सब कुछ खत्म कर दिया था। और आज हम करेंगे उन्हीं के आठ क्वेश्चन, मात्र आठ क्वेश्चन, चैप्टर खत्म, वापस मुड़ गया, कभी नहीं आना। मेरी बात मानो, इसके बाद इस चैप्टर को देखना भी नहीं है। आठ क्वेश्चन में होल चैप्टर कवर्ड। ओके, समझ गए? शुरू करें। सबसे पहले यहां पे कुछ शब्द लिखे हैं, देखो देखो कुछ शब्द लिखे हैं, तुम लोग सोचो और बताओ ये क्या हो सकता है। सोचो सोचो, थोड़ा सा टाइम लूंगा क्योंकि अपनी क्लास छोटी सी है एंड मेरी बात मानो क्लास में कोई कमी नहीं है, पूरे क्वेश्चंस में पूरा चैप्टर कवर्ड है, मेरी गारंटी है। उससे पहले ये बताओ, यहाँ पे मैंने कुछ शब्द लिखे हैं, सोच के बताओ ये क्या है। सोचो सोचो, दौड़ाओ दौड़ाओ अपने दिमाग के अरबी घोड़ों को थोड़ा दौड़ाओ। अच्छा, इससे याद आया, देखो मेरे मित्रों, सखों, बंधुओं, देखो ये है इंग्लिश कोर। यहाँ पे लाइन बाय लाइन पढ़ने से, एक एक शब्द पढ़ने से कोई मतलब नहीं है भाई, कोई नहीं है, वेस्ट ऑफ टाइम है। यह है इंग्लिश कोर, यहाँ पे पाठ पढ़ो, उसे समझो, क्वेश्चन आंसर्स करो, खत्म। इतना सा काम है इंग्लिश कोर में। ग्रामर में अपन मेहनत करेंगे, वहां पे लाइन बाय लाइन एक एक वर्ड पढ़ेंगे, यहाँ पे कोई मतलब नहीं है। यहाँ पे टाइम बर्बाद करने से ज़्यादा बेटर है आप मैथ्स का एक फॉर्मूला ज़्यादा कर लो, केमिस्ट्री का एक कंसेप्ट ज़्यादा कर लो, फिजिक्स का एक न्यूमेरिकल ज़्यादा कर लो। समझ में आ रहा है ना? अपन को हार्ड वर्क तो करना है, बट उससे ज़्यादा बेटर है अपन को स्मार्ट वर्क करना है। समझ में आया? अपन को अरबी की सब्जी बन के थाली में नहीं रहना, अपन को अरबी घोड़ा बन के मैदान में दौड़ना है। चलो चलो, तुम ये सोचो ये क्या है। अब मैं तुम्हें बताता हूँ ये है क्या। याद है पिछली क्लास के एंड में मैंने तुम्हें एक वर्ड दिया था, कमिटमेंट, याद है ना? कमिटमेंट एक वर्ड दिया था, मैंने कहा था उसे सेंटेंस बनाना है और मुझे बताना है स्पेलिंग सही है कि नहीं। अच्छा, ये पता है क्या है? ये उन बच्चों के नाम है जिन्होंने उससे बहुत खूबसूरत सेंटेंस बनाए थे। अब तुम लोग बोल रहे हो अरे बिट्टू भैया पगला गए हो क्या, हैं? हम लोग भारत में रहते हैं, अमेरिका में नहीं, जो ऐसे कहाँ नाम होते हैं भाई। यही तो खूबसूरती है दोस्त, हमारे भारत में हर नाम का एक मतलब होता है। जो फॉरेन के देश हैं, जैक, जिल, इन सब का, जॉनथन, इन सब का कोई मतलब नहीं होता। अपने भारत में हर नाम का एक मतलब होता है। जैसे मैं तुम्हें बताता हूँ, ये उन बच्चों के नाम है जिन्होंने बहुत खूबसूरत सेंटेंस बनाए थे कमिटमेंट से। चलो मैं तुम्हें उनसे मिलाता हूँ। ये हैं।
सत्यम, बहुत शानदार सेंटेंस था। यह है अजीत, यह है अद्विता, यह है दीपक, यह है अनामिका, यह है सावन, यह है सुशील, यह है शाहीन, देख रहे हो, यह है संजना, यह है समीर, यह है अंशु और यह है पीयूष। सबको दिख रहे हैं? ये उन बच्चों के नाम है जिन्होंने कमिटमेंट से बहुत शानदार सेंटेंस बनाए थे। अच्छा देखो, ये तो उन बहुत कम बच्चों के नाम है जिन्होंने लिखे थे। आप सबने बहुत अच्छे अच्छे सेंटेंस बनाए थे, बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स थे, बट देखो यार सबके नाम तो मैं लिख नहीं सकता, आपको ही पता है, क्योंकि हूँ तो मैं भी इंसान ही, मैं भी रहता तो इसी मंगल ग्रह पे हूँ, है ना। तो सबके नाम तो नहीं लिख पाऊंगा। अपन शुरू करते हैं अपना चैप्टर, उसके क्वेश्चंस, है ना। चलो आओ, सबसे पहला क्वेश्चन आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे, लैपटॉप स्क्रीन पे, फोन स्क्रीन पे और मेरे बोर्ड स्क्रीन पे ये रहा। What was Franz expected to be prepared with for school that day? Franz को उस दिन किस पाठ की अपेक्षा थी? याद आया उसको क्या लगा था, क्या पता था, किस बात से डर था कि मिस्टर हैमल, एम हैमल क्या पूछने वाले हैं? चलो आगे, ये देखो, Franz was expected to be prepared for school that day with his lesson on participles. Mr. Hamel, his French teacher, had announced that he would question the class on participles, but poor Franz didn't know even the first word about them. France को उस दिन कक्षा में मिस्टर हैमल या फिर एम हैमल, आप दोनों बोल सकते हो, मिस्टर हैमल, एम हैमल, आप दोनों का उपयोग कर सकते हो, बात सेम है, ओके। फ्रांस को उस दिन कक्षा में मिस्टर हैमल द्वारा पार्टिसिपल्स कृदंत के ऊपर प्रश्न पूछे जाने की अपेक्षा थी, परंतु फ्रांस को कृदंत के बारे में तनिक भी जानकारी नहीं थी। याद आया? तभी तो अपने फ्रांस भाई जाना नहीं चाहते थे, उनको लग रहा था आज डांट पड़ेगी। याद है मिस्टर हैमल का स्केल, वो पड़ेगा, इसलिए फ्रांस भाई को जाने का मन नहीं था, फिर भी वो गए और अच्छा हुआ गए, क्योंकि अपन को पता है पाठ में क्या हुआ था ना। आगे बढ़े, What did Franz notice that was unusual about the school that day? उस दिन फ्रांस ने अपने स्कूल में क्या असामान्य चीज देखी? याद आया जब वो स्कूल पहुँच गया था तो कुछ कुछ ऐसा था जो उसने सोचा नहीं था होगा, जो उसके लिए काफी अजीब था। सोचो सोचो, चलें, सोच लिया? ये देखो, Franz noticed many unusual things about school that day. Firstly, normally when the school began, there was much commotion. इसका मतलब होता है शोरगुल। इसका मतलब क्या होता है? शोरगुल। याद है जब फ्रांस पहुँचा था उसको लगा था बहुत चिल्ला चौट हो रहा होगा, आवाज हो रही होगी, पर ऐसा हुआ नहीं था। याद है ना तुम्हें? इसको अच्छे से ही लिख देता हूँ, है ना? शोर गुल, पर ऐसा हुआ नहीं था। फ्रांस जब अपनी कक्षा में पहुँचा तो वहाँ पे शांति थी जो उसने सोची नहीं थी। ये थी पहली चीज, है ना? ये थी पहली चीज। दूसरी चीज क्या थी? Second, his teacher Mister Hamel had worn his ceremonial clothes. याद आया? मिस्टर हैमल आज कुछ अलग पहनावा करके आए थे जो कि आम दिनों से बहुत अजीब था, क्योंकि वो थे उनके सेरेमोनियल क्लोथ्स जो वो खास दिनों पे, ओकेजन्स पे, अवसरों पे पहना करते थे। याद आया वो क्या कपड़े थे? अपन बाद में डिस्कस करेंगे। वैसे पता था हरा कोट था, फ्रिल्ड जालीदार शर्ट थी, ब्लैक सिल्क कैप थी, बट वो नेक्स्ट क्वेश्चन, अभी के लिए इतना याद रखो, है ना। तीसरी चीज क्या थी? Third, which was most unusual, the village people were sitting, sitting, इसको ये सिटिंग है, sitting quietly on the last benches which were usually empty on other days. सबसे अजीब बात, तुम सोचो तुम अपनी कक्षा में गए और आखिरी की क्लास में तुम्हें अपने गाँव के ताऊ चाचा और जो भी होते हैं, ताऊ चाचा, तिवारी जी, चौधरी जी, शर्मा जी, सब पीछे बैठे हुए हैं, सारे जी बैठे हुए हैं, तुम्हें कैसा लगेगा? हम्म, अनयूजुअल लगेगा ना? यही सबसे अजीब बात यही थी। आखिरी बेंच पे गाँव के जो एल्डरली पीपल थे वो सब बैठे हुए थे। ये फ्रांस के लिए सबसे अनयूजुअल बात थी जिसकी उसने अपेक्षा नहीं करी थी, जिससे वो हैरान रह गया था। ये थी तीसरी बात। ठीक है, आओ अपन पढ़ते हैं हिंदी में। फ्रांस ने उस दिन स्कूल के बारे में कई असामान्य बातें देखी। सबसे पहले, आमतौर पर जब स्कूल शुरू होता था तो काफी हंगामा होता था, जो उस दिन नहीं था।
दूसरा, उनके शिक्षक एम हैमल या फिर मिस्टर हैमल ने औपचारिक कपड़े पहन रखे थे। तीसरा, जो सबसे असामान्य था, गाँव के लोग पीछे की बेंचों पर चुपचाप बैठे थे जो आमतौर पर अन्य दिनों में खाली रहती थी। ठीक है, फ्रांज ने तीन असामान्य बातें देखी। पहली तो पहुँचते से ही उसकी मुलाकात हुई शांति से, लड़की नहीं, शांति, क्वाइटनेस से। शांति से उसकी मुलाकात हुई जो उसको लगा नहीं था, पूरी तरह शांति थी, शोरगुल बिल्कुल नहीं था। देयर वाज मच कोमोशन, यानी कि शोरगुल था। दूसरी बात, जब वो अंदर गया उसने देखा मिस्टर हैमल ने वो कपड़े पहन रखे थे जो वो अवसरों पे पहना करते थे, इनाम वितरण पे पहना करते थे। तो पहले ही ये बात समझ आती है कि उस दिन कुछ तो खास था। अब वो खास अच्छा हो बुरा हो वो तो बात की बात है। तीसरी बात, सबसे अनयूजुअल बात, आखिरी बेंचों पे गाँव के बुजुर्ग बैठे हुए थे भाई। ये तो सबसे अनयूजुअल बात थी, है ना, ये बात मत भूलना तुम। तीन पॉइंट हो गए, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें, आगे बढ़ते हैं। What had been put up on the bulletin board? Town hall के बाहर। टाउन हॉल के बाहर जो bulletin board slash notice board था उस पे क्या छापा गया था? ये है हमारा प्रश्न, बहुत जरूरी प्रश्न है, गारंटी ले लो, इससे एक क्वेश्चन आएगा, गारंटी। सुनो, उस दिन बुलेटिन बोर्ड पर क्या छापा गया था, चलो रीड करते हैं। An order that had come from Berlin, Germany की कैपिटल, कैपिटल राजधानी, जर्मनी की जो कैपिटल है बर्लिन से ऑर्डर आए थे। क्या आए थे? An order that had come from Berlin had been put up on the bulletin board. The order was that from the next day onwards, the only German would be taught in the schools of Alsace and Lorraine. The new teacher would join the school from following day. यानी कि ऑर्डर ये था, उस नोटिस बोर्ड पे ऑर्डर ये था, बुलेटिन बोर्ड पे ऑर्डर ये था कि एल्सेक एंड लॉरेन, याद है ना मैंने बताया था सिटीज के नाम कैसे याद रखने हैं। एल्सेक एंड की जगह, क्योंकि वो एक ही जगह है जिसके दो हिस्से हैं, तो उसको सह कर लो तो तुम्हारा बन जाएगा ए एस एल, एल्सेक से लॉरेन। अच्छा, यहाँ पे एल्सेक से लॉरेन याद रखना, ए एस एल का मतलब एल्सेक से लॉरेन है, इसको आजमगढ़ से लखनऊ मत कर देना। चलो समझ में आ गया। The new teacher would join the school from following day. German के जो टीचर हैं वो अगले दिन से कक्षा को ज्वाइन कर लेंगे, बच्चों को पढ़ाने आ जाएँगे। चलो अब हिंदी में इसका अनुवाद पढ़ते हैं अपन। एक आदेश जो बर्लिन से आया था वह बुलेटिन बोर्ड पर था। आदेश यह था कि अगले दिन से केवल जर्मन ही एल्सेक और लॉरेन के स्कूल्स में पढ़ाई जाएगी तथा जर्मन के लिए नया टीचर अगले दिन से स्कूल में शामिल हो जाएगा। इसका मतलब ये है, मिस्टर हैमल कल से नहीं दिखेंगे, मिस्टर हैमल जाएँगे। उनकी बहन उनका ऑलरेडी बोरिया बिस्तर बाँध रही थी इस क्लास के वक्त, याद है ना? जर्मन का टीचर आएगा, फ्रेंच का जाएगा, याद रखना। आगे चलें, और मैं आपको फिर याद दिला रहा हूँ, सिर्फ यही क्वेश्चन है, इसके बाद इनको नहीं, इस चैप्टर को नहीं देखना है आपको। आगे बढ़ जाओ, बात मानो, आगे बढ़ जाओ, नहीं आना इस चैप्टर की तरफ। Next question, what changes did the order from Berlin cause on school that day? What changes did the order from Berlin cause on school that day? Berlin के आदेश से उस दिन स्कूल में क्या बदलाव आया? क्या आया? क्या आया? क्या आया? सोचो थोड़ी देर। कल पाठ पढ़ा था ना अपन ने पिछली कक्षा में। चलो आगे चलते हैं, आंसर देखते हैं इसका। ये रहा आपके सामने पूरा आंसर, मैं हट जाता हूं, आप देख लो इसे। चलो रीड करें, याद रखना जो पढ़ रहा हूं उसको खुद भी बोलो, पता है। और पता है यहाँ पे अपन क्या कर रहे हैं, बाइलिंगुअल हो रहे हैं। बाइलिंगुअल का मतलब होता है दुई भाषा, इंग्लिश प्लस हिंदी, या फिर कोई भी दो भाषा उसको बाइलिंगुअल कहते हैं। अपन यहाँ पे बाइलिंगुअल पढ़ रहे हैं, इंग्लिश प्लस हिंदी, ताकि आपको उसका पूरा समझ में आए। और मैं, मैं कोशिश करूंगा जो हमारी क्लासेस होंगी ना उसमें मैं बाइलिंगुअल रहूंगा, इंग्लिश हिंदी दोनों का प्रयोग करूंगा, ताकि आपको पता रहे कौन से शब्द को कहाँ बोलना होता है, किस माहौल में किन सेंटेंस को ऐसे बनाना पड़ता है, इंग्लिश का कैसे फ्रेम होती है इंग्लिश की भाषा। I will all tell you that, okay? तो मैं आप सबको बताऊंगा, ओके? इसी तरह से आपको पता नहीं चलेगा कब आपके सेंटेंस, कब आपकी भाषा में इंग्लिश आ गई, ये आपको पता भी नहीं चलेगा। इसको पढ़ने की जरूरत नहीं, बस महसूस करना आप, ओके? चलो अपन आगे चलते हैं ना। The order from Berlin caused the French language to be stopped from being taught in the schools of Alsace and Lorraine from that day. It stated that only German will be taught in the schools from now onwards. वही बात है, वही बात है, सारी कहानी की वजह यही है, सारी जो इधर उधर चीजें हो गई, उथल पुथल हो गई, इसका कॉज यही है कि बर्लिन जो है जर्मनी की कैपिटल, जिनके साथ इनका जंग जंग चल रही थी, ऐसे मान लो यूक्रेन पे रशिया का कब्जा हो जाता है, अगर जो कि लड़ाई चल रही है, तो उसमें रशिया के जो ऑर्डर्स आएंगे वो मॉस्को से आएंगे, क्योंकि मॉस्को रशिया की कैपिटल है, है ना। तो यूक्रेन में जो भी ऑर्डर्स आएंगे वो रशिया की कैपिटल मॉस्को से आएंगे। अगर कल को हम पाकिस्तान पे कब्जा कर लेते हैं तो जो इस्लामाबाद लाहौर में जो भी ऑर्डर्स आएंगे वो न्यू दिल्ली से आएंगे, है ना। चलो अपन आगे बढ़ते हैं, हिंदी में पढ़ते हैं उसको। उस दिन से एल्सेक और लॉरेन में कहा गया है कि वहां के स्कूलों में सिर्फ जर्मन पढ़ाई जाएगी।
उसके बाद से इसका मतलब था कि फ्रांसीसी शिक्षक एम हैमिल को छोड़ना होगा। इसने बड़े ग्रामीणों को फ्रेंच में अंतिम पाठ के लिए स्कूल में भाग लेने का कारण बना दिया। यही बात थी जो बड़े बुजुर्ग थे जिनको फील हुआ कि हमारी मातृभाषा है, जिनको महसूस हुआ कि हमारी मातृभाषा है, वो सब मिस्टर हैमल का आखिरी लेक्चर अटेंड करने आ गए। एम हैमल जी का आखिरी लेक्चर अटेंड करने आ गए। यही रीजन था कि फ्रेंच बहुत चक्कर रह गए थे। जब उसने देखा आखिरी सीटों पर चौधरी जी, शर्मा जी, तिवारी जी वो सब बैठे हुए थे, उसका रीजन यही था। ठीक है, यही था, यही था। आगे चलते हैं। क्वेश्चन हो गया ना, समझ में आ गया, हमने दोनों भाषा में रीड कर लिया। देखो इंपॉर्टेंट क्या है, तुम समझ जाओ हुआ क्या था। ये पाठ है, कहानी है, ऐसे दादी नानी कहानी सुनाती है वैसे समझो इसको, इसमें कुछ रटने वाली बात नहीं है, कहानी समझो, क्वेश्चन आएगा खत्म करो, इतना टाइम नहीं लगाना इन पे ना, समझ गए ना। आगे चलते हैं अपन। अगला question, how did Franz feeling, इसका मतलब क्या होता है कि का, यानी उसके भावनाएं, मतलब इससे किसी इंसान से संबंधित होता है, फिर किसी से संबंधित होता है तो अपन अपोस्ट्रोफी एस यूज करते हैं। आगे चलते हैं। How did Franz feelings about M Hamel and school change? Franz की अपने स्कूल और एम हैमल के प्रति भावनाओं में कैसे बदलाव आया? सबको पता है कि उसके, उसको पहले स्कूल जाने का मन नहीं था, उसे सार नदी में जाना पसंद था, फिशिंग करना पसंद था। एम हैमल उसको स्ट्रिक्ट और क्रैंकी लगते थे, अजीब लगते थे और वो रूलर से मारते थे तो उसे उनसे डर भी लगता था। पर अब ऐसा नहीं है। क्यों? वही कोज, वही हमारा कॉज, बर्लिन से जो ऑर्डर आए थे जो कि बुलेटिन बोर्ड पर पुट ऑन किए गए थे, वही है कॉज। उसकी वजह से सब कुछ चेंज हो गया, सब कुछ चेंज हो गया। चलो अपन आगे चलते हैं। Franz feeling about Miss M. Hamel and school changed as he was shocked when M. Hamel told the students about the order from Berlin and that it was their last French lesson. Franz forgot about his teacher's ruler and crankiness. Instead, he started liking M. Hamel as he was being separated from M. Hamel forever. वो मिस्टर हैमल से हमेशा के लिए बिछड़ने वाला था। कल से उसको अपने अध्यापक जी नहीं दिखेंगे, एम हैमल नहीं दिखेंगे। यही रीजन था कि वो भूल गया कि मिस्टर हैमल सख्त हैं, रूलर से मारते हैं, वो कितने ज़्यादा अजीब, मतलब होता है ना, अजीब हैं, उनसे डर लगता है उन्हें, वो सब भूल गया। बस वो ये सोच रहा था कि कल से उसे वो देखने को नहीं मिलेंगे। दूसरी बात, यहाँ पे दो, एक प्रश्न के अंदर दो चीजें पूछी गई हैं कि एक तो एम हैमल के प्रति और एक स्कूल के प्रति, है ना। तो एम हैमल के प्रति तो ये रीजन था और स्कूल के प्रति भी ये था, बट इसके आफ्टर इफेक्ट क्या था, इससे प्रभाव क्या था, वो देखते हैं। His feelings toward his school also changed as he didn't want to give up on his books and lesson as they seems to be like old friends. उसे अपने बुक्स और लेसन पुराने मित्रों की तरह, पुराने दोस्तों की तरह प्रतीत हो रहे थे जिनसे अब वह बिछड़ जाएगा। यही रीजन था कि जो बुक्स पहले उसे भारी भारी लगती थी, जिनको उठाने में बोझ आता था, भार आता था, अब वह सब पुराने दोस्तों की तरह प्रतीत हो रहे थे जिनसे बिछड़ना उसको उसके बारे में सोच के भी उससे रहा नहीं जा रहा था, इसलिए उसने ग्रामर राइटिंग की क्लास में एक सेंटेंस बोला था, याद है क्या अब ये जर्मन के लोग इन कबूतरों को भी बोलेंगे कि तुम जर्मनी में चहचहाओ, याद है ना? चलो अपन आगे बढ़ते हैं, ये तुम्हें समझ में आ गया, देख लो इसको आराम से। आगे चले, यही क्वेश्चन है बस इस पार्ट में और कुछ भी नहीं है, बस यही क्वेश्चन है, टाइम बर्बाद नहीं करना अपन को, अपन स्मार्ट वर्क करेंगे यहाँ पे, ठीक है। चले नेक्स्ट जो हमारा हिंदी का अनुवाद है पहले वो कर लेते हैं इसको, फिर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। रेडी? फ्रांस की भावनाएं एम हैमल, मिस्टर हैमल और अपने स्कूल के प्रति तब बदल गईं जब उसे मिस्टर हैमल द्वारा बर्लिन, जर्मनी की राजधानी के ऑर्डर जिसके तहत ये उनका आखिरी ये पता चला, जिसके तहत ये उनका आखिरी फ्रेंच लेसन का पार्ट है, ऑफ कोर्स जिसके तहत उन्हें ये पता चला, उन्हें ये पता चला कि यह उनका आखिरी फ्रेंच का पार्ट है, है ना। वैसे ही सही था, बट वही आप लोगों को ज़्यादा बेहतर समझ में आया, इसमें कुछ ऐड ऑन कर दिया, तो मैं फिर से रीड करता हूँ क्योंकि मेरी राइटिंग कीड़े मकोड़ों वाली है, तो आप देख लो लिखा क्या है, है ना। ये जो चार मैंने कीड़े बनाए इनका मतलब क्या है मैं आपको समझा देता हूँ। फ्रांस की भावनाएं मिस्टर हैमल, एम हैमल और अपने स्कूल के प्रति तब बदल गईं जब उसे मिस्टर हैमल द्वारा बर्लिन के ऑर्डर जिसके तहत यह पता चला कि यह उनका आखिरी फ्रेंच का पार्ट है, जिसके, ठीक है, फिर से पढ़ देता हूँ, फिर से कीड़ों मकोड़ों से मिला देता हूँ। फ्रांस की भावनाएं मिस्टर हैमल और अपने स्कूल के प्रति तब बदल गईं जब उसे मिस्टर हैमल द्वारा बर्लिन के ऑर्डर जिसके तहत यह पता चला कि यह उनका आखिरी फ्रेंच का पार्ट है। यह सुनकर उसकी भावनाएं में बदल गईं, वो शॉक हो गया। पहली फीलिंग क्या थी? शॉक लगा उसे, जो आराम से, जो पहले कंफ्यूजन था, पहले हुआ था कंफ्यूजन, ड्रेस देख के, शांति देख के, बुजुर्गों को देख के, बट जब वो बैठा और जब उसे ये पता चला तब वो कंफ्यूजन की फीलिंग बदल गई किसमें? शॉक में, है ना। यह सुनकर फ्रांस मिस्टर हैमल के सख्तपन तथा उनके स्केल के बारे में भूल गया और उसे मिस्टर हैमल बहुत पसंद आने लगे, क्योंकि अब उसके मन में यह बात थी कि वह मिस्टर हैमल से बिछड़ जाएगा, है ना। जैसे कि अपन ने इंग्लिश में पढ़ा था, there was this feeling in Franz mind that he would be separated from M Hamel forever. Franz के माइंड में ये, फ्रांस के मन में ये बात थी कि वह मिस्टर हैमल से हमेशा के लिए बिछड़ जाएगा। And this is the very same reason why he forgot about Mister Hamel's crankiness और how strict he was. यही कारण था कि वह भूल गया कि मिस्टर हैमल कितने सख्त हैं तथा उनके स्केल से मारे जाने की बात, उनके सख्तपन सबके बारे में भूल गया। सिर्फ एक ही भावना थी जो कि थी, बुरा लग रहा था उसे कि कल से मिस्टर हैमल बिछड़ जाएंगे। ये थी मिस्टर हैमल के प्रति जो भावनाएं में बदलाव आया था। स्कूल के प्रति क्या थी, लेसन किताबों के प्रति क्या थी, वो ये थी। अब उसके मन में यह बात थी कि वह मिस्टर हैमल से बिछड़ जाएगा तथा उसके मन में अपने स्कूल के प्रति जो भावनाएं थीं उनमें भी बदलाव आया, क्योंकि अब वह अपनी किताबों को नहीं छोड़ना चाहता था। उस, उसको अपनी उसको अपनी किताबें पुराने मित्रों जैसी प्रतीत हो रही थीं। पुराने मित्रों से बिछड़ना किसी को अच्छा नहीं लगता, अगर मित्र अच्छे थे तो। तो यही बात है कि अब उसे जो बुक्स भारी लगती थी, जिनको लेने में बोझ आता था, भार लगता था, जिनकी वजह से स्कूल नहीं जाने का मन कर-, मन नहीं करता था, वो अब पुराने मित्रों की तरह प्रतीत हो रही थी, जिनको छोड़ना, जिनसे बिछड़ने का ख्याल भी फ्रांस को बार-बार सैड कर रहा था, उदास कर रहा था। ये सोचना भी उसे पसंद नहीं था कि कल से ना मिस्टर हैमल देखने को मिलेंगे, ना वो फ्रेंच की मोटी-मोटी बड़ी-बड़ी किताबें जो पहले तो बाहर थी पर अब पुराने मित्र बन चुकी थी। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलें। Next question, how different did Mister Hamel look that particular morning in the last lesson? Mister Hamel बाकी दिनों से किस तरह अलग पहनावा करके आए थे? ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, तभी पार्ट में इस चीज को बहुत अच्छे से डिटेल किया है, क्योंकि ये पार्ट की एक डिटेल है, आपको इसको याद करना पड़ेगा। मैं बता देता हूँ, आप सब सोचो, इमेजिन करो, मैंने बताया था ना, इमेजिन करो खुद ही घुसे थे क्लास में, अपन ने क्या देखा था, मिस्टर हैमल ने तीन अलग चीजें पहन रखी थी। एक तो उनका ग्रीन कोट था, green coat, frilled shirt, frilled का मतलब जालेदार शर्ट, और ब्लैक रेशम की टोपी, काली सिल्क की टोपी, ब्लैक सिल्क कैप, काली रेशम की टोपी। तीन चीजें थी जो ये कब पहना करते थे, जो ये अपने सेरेमोनियल डेज पे, अवसर वाले दिनों पे पहना करते थे, या फिर प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन, इनाम वितरण के दिन पहना करते थे। ये अजीब चीज थी। चलो आंसर देखते हैं इसका। ये रहा अपना answer. Mister Hamel's dress on his last day in the school consisted of his beautiful green coat, frilled shirt and a little black silk cap that he never wore except inspection and prize days. है ना? देख लो आंसर, ये रहा आपके सामने आंसर, समझ लो इसको, समझ में आ गया? कुछ नहीं है इस दा दा ये सब तो आपको कुछ मिस्टर हैमल ड्रेस ऑन ये सब तो क्या है, ये सब तो आप क्वेश्चन से ही बना लोगे। मेन इंपॉर्टेंट बात क्या है, beautiful green coat, frilled shirt and a little black silk cap that he never would accept inspection and price days. और पहली बात तो पता है क्या, मैं आपको एक बात बताता हूँ, पता है क्या, मैं आपको दिखाता हूँ गलती क्या है यहाँ पे। जेड ये असल में होगा prize. Sorry, हो जाता है गलती, है ना, मैंने बताया था ना, हूँ तो मैं भी मंगल ग्रह का ही, थोड़ी मोटी गलती हो जाती है। चलो अपन फिर से क्वेश्चन को रीड करते हैं। Mister Hamel's dress on his last day in the school consisted of his beautiful green coat, frilled shirt and a little black silk cap that he never wore except inspection and prize days. समझ में आ गया? पाठ याद आ गया जो अपन ने पढ़ा था? हिंदी में पढ़ें इसका अनुवाद। चलें? ओके, चलो आओ। मिस्टर हैमल ने अपने अंतिम दिन एक खूबसूरत हरा कोट, अपनी जालीदार शर्ट तथा एक छोटी काली रेशम की टोपी पहनी थी, जो कि वह सिर्फ खास दिनों तथा इनाम वितरण के दिन ही पहनते थे। ये उनका एक वो होता है ना, बोलने में तकिया कलाम होता है, वैसे ये उनका पहनने में था कि सिर्फ इंस्पेक्शन, प्राइज डेज, ओकेशन, अवसरों, इनाम वितरण, इसी दिन वह ये पर्टिकुलर चीज पहन के आते थे, जो कि थी एक हरा सुंदर कोट, फ्रिल्ड जालीदार शर्ट, फ्रिल्ड का मतलब जालीदार शर्ट, और एक छोटी रेशम की काली टोपी। ये इस तरह से दिखते थे हमारे मिस्टर हैमल। ठीक है, ये रहा आपका आंसर। बस आठ क्वेश्चन है, इन्हीं में पूरा चैप्टर समाया हुआ है, म-, कहीं और नहीं जाना अपन को। ठीक है, ओके, कंसेप्ट समझो इसमें भी थोड़ा थोड़ा केमिस्ट्री की तरह है ना। इज द, ये ऑन ऑफ, ये सब इंपॉर्टेंट नहीं है। मेन शब्द क्या क्या है, beautiful green coat, frill shirt, little black silk cap, है ना, ये सब इंपॉर्टेंट है। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़े। रेडी? ओके, याद है ये भी अपन ने बताया था, तीन ही चीजें पढ़ाई थी मिस्टर हैमल ने उस दिन, तो क्वेश्चन भी यही है। What did Mister Hamel teach the class in his last lesson? Mister Hamel ने अपने अंतिम पाठ में क्या पढ़ाया? सोचो। चलें आंसर की ओर बढ़ें, उत्तर की ओर जाया जाए। ये रहा आपका आंसर। एक बार आप रीड कर लो इंग्लिश में, हिंदी में, समझ लो कैसे लिखा है, कैसे प्रेजेंट किया गया है, आप एक बार देख लो। अच्छा, इनमें अपन इतना टाइम इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। शुरू के हैं वो तो काफ़ी बार आते रहते हैं, वो तो जैसे अगर आपको वो आता है ना कि सेक्शन आएगा उसमें से आंसर लिखने तो उसमें भी आ जाएगा। ये इंपॉर्टेंट है, ये डिटेल वाले क्वेश्चन है, इसलिए इनमें मैं ज़्यादा टाइम लगवा रहा हूँ।
चलो आंसर अब मेरे मुंह से सुनते हैं। Mr. Hamel taught the class about grammar, then about writing, and finally a lesson in history. More than this, he made his students realize the importance of their mother tongue and taught them to take pride in their language. ये जरूरी नहीं था उन्होंने आखिरी दिन क्या पाठ लिए जो कि किताबी थे, जरूरी ये था उन्होंने क्या ऐसा पढ़ाया, क्या वैल्यूज दी उन सभी को, स्टूडेंट और पुराने बुजुर्ग लोगों को, वो क्या बात थी जो बोल रहे थे, है ना। तो तीन तो हो गई वो चीज़ें जो नॉर्मल क्लास में होती है हमारी आपकी, और जो उन्होंने आखिरी जो वैल्यूज दी थी वो भी इंपॉर्टेंट है, वो आपको बतानी है ना। Mr. Hamel taught the class about grammar पहली, then about writing and finally a lesson in history. More than this, इस इन सबसे ज्यादा, he made his students realize the importance of their mother tongue and taught them to take pride in their language. अपनी जो मातृभाषा है उसके ऊपर गर्व करने को कहा, है ना। यही कहा था उन्होंने। उन्होंने बोर्ड पे जो क्या बात लिखी थी, वीवा ला फ्रांस, फ्रांस अमर रहे, है ना। वही, यही तो उन्होंने कहा था। उन्होंने क्लास तो तीन ही ली थी, बट वो समझा के जो गए थे वो अमूल्य था। Mr. Hamel taught the class about grammar, then about writing, and finally lesson in history. More than this, he made his students realize the importance of their mother tongue and taught them to take pride in their language. Mr. Hamel ने अपने अंतिम पाठ में सभी को ग्रामर, उसके बाद राइटिंग और अंत में इतिहास का पाठ पढ़ाया। इन सभी के साथ ही उन्होंने सभी को अपनी मातृभाषा की महत्वपूर्णता ज्ञात करवाई और उन्हें इस पर गर्व करना भी सिखाया, है ना। जो वो मोरल्स दे के गए हैं, जो वैल्यू दे के गए हैं, जो सीख दे के गए हैं, वो सबसे ज्यादा जरूरी है यहाँ पे। पढ़ा तो सभी देते हैं, सीख हर कोई नहीं देता, है ना। ये रहा आपका आंसर। चलें, देख लो, समझ लो, फिर इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। चलें, आ जाओ। ये बहुत जरूरी ही है, ये जरूरी क्वेश्चन है, इसको देखो, है ना। ये वैसे न्यूमेरिकल्स न्यूमेरिकल्स नहीं है जिसमें आपको सोचना पड़े, इसको बस याद करो कि क्या बोला था, बाकी भाषा में आए आपको उसमें लिख देना है, इतनी सी तो बात है। क्वेश्चन है, how did Mr. Hamel praise the French language? French भाषा के प्रति मिस्टर हैमल के क्या विचार थे? या फिर इसको ये भी हो सकता है उन्होंने क्या कहा। कीड़े मकोड़े आ रहे हैं, रेडी रहना।
है ना। ये लाल कलर के कीड़े मकोड़े हैं, इनका मैं समझा देता हूँ आपको क्या बोल रहे हैं ये। उन्होंने फ्रेंच भाषा के बारे, याद रखना ये इसके ऊपर आई है, बारे में क्या कहा। ये हमारे क्वेश्चन भाषा अलग है, पूछ वो एक ही चीज रहे हैं, है ना। How did Mister Hamel praise the French language? French भाषा के प्रति मिस्टर हैमल के क्या विचार थे? चलो ये रहा हमारा आंसर। समय चाहिए देखने के लिए, देख लो, करो, रीड करो, इस पूरे को रीड करो, इंग्लिश में रीड करो, फिर हिंदी में मन में रीड करो, इंग्लिश को बोल के रीड करो, इस पूरे को बोल के रीड करो आप, बोलो बोलो, इसको बोल के रीड करो। चलो चलते हैं अपन। Mr. Hamel called French the most beautiful language in the world. According to him, it was the clearest and the most logical language. He wanted the people of French to guard it among themselves and never forget it. इसको कभी भूल, इसको कोई, इसको भूला, भुलाया ना जाए, इतिहास में गुम ना हो जाए, ये उन्होंने शिक्षा दी अपने बच्चों को तथा सभी को जो उनके स्टूडेंट्स थे। याद रखना, आज के दिन जो बुजुर्ग लोग बैठे थे वह भी मिस्टर हैमिल के स्टूडेंट्स थे, है ना। चलो फिर से पढ़ते हैं, मेरे साथ पढ़ो, साथ में पढ़ो, आ जाओ, साथ में पढ़ेंगे अपन। Mister Hamel called French the most beautiful language in the world. According to him, it was the clearest and the most logical language. He wanted the people of French to guard it among themselves and never forget it. अनुवाद। मिस्टर हैमल ने कहा कि फ्रेंच इस दुनिया की सबसे खूबसूरत भाषा है तथा इनके अनुसार यह दुनिया की सबसे साफ और तार्किक भाषा है। उनका फ्रांस के लोगों से अनुरोध है कि वह इसे बचाकर रखें तथा कभी इतिहास में गुम ना होने दें। कई भाषा इतिहास में गुम हो जाती हैं, बहुत सारी। पोर्तुगीज गोवा में आए थे, कोंकणी गुम हो गई, पाली जो है बुद्धिस्ट की, बुद्धिज्म की जो बौद्ध धर्म की ओरिजिनल लैंग्वेज है वो गुम हो चुकी है। ऐसे गुम हो जाती हैं भाषाएं अगर उनको कोई बचाने वाला ना हो, एक समाज ना हो जहाँ पे उसकी इज्जत की जाए, जहाँ पे उसकी वैल्यूज़ पता हो लोगों को, तो भाषाएं गुम हो जाती हैं, संस्कृतियाँ भी गुम हो जाती हैं। वो ज़रूरी नहीं है, अभी अपन इंग्लिश पे फोकस करते हैं, उस पर बाद में कोई बात करेंगे, हैं? वापस रीड करें। Mister Hamel called French the most beautiful language in the world. According to him, it was the clearest and the most logical language. He wanted the people of French to guard it among themselves and never forget it.
हिंदी अनुवाद, मिस्टर हैमल ने कहा कि फ्रेंच इस दुनिया की सबसे खूबसूरत भाषा है तथा इनके अनुसार यह दुनिया की सबसे साफ और तार्किक भाषा है। उनका फ्रांस के लोगों से अनुरोध है कि वह इसे बचाकर रखें तथा कभी इतिहास में गुम ना होने दें। यही बताते हैं। यहाँ से एक प्रश्न जैसे बनता है बट पूछा नहीं जाएगा, वो ये है कि मिस्टर हैमल अपनी भाषा, अपने देश के प्रति कितने पेट्रियोटिक थे, देशभक्त थे, वो कहाँ से प्रूव होता है? इन्हीं शब्दों से प्रूव होता है। वैसे इंपॉर्टेंट नहीं है, वैसे तो बता रहा हूँ, याद होना चाहिए। अपन अगले प्रश्न की ओर बढ़े। अरे खत्म, आठों प्रश्न खत्म, पता ही नहीं चला। अब मैं तुम्हें बता रहा हूँ खत्म, इस चैप्टर में और कुछ नहीं है, मेरी बात मानो, आगे बढ़ जाओ। इन आठ प्रश्न को कर लो याद, क्योंकि इन आठ प्रश्न के आंसर में तोड़ तोड़ के तोड़ तोड़ के सारी चीजें बातें हैं, इसके बाद तुम्हें कहीं नहीं आना, ठीक है। फिर से मैं तुम्हें एक बार सारे क्वेश्चन आंसर दिखा देता हूँ। पहला, how did Mister Hamel praise the French language? French भाषा के प्रति मिस्टर हैमल, एम हैमल के क्या विचार थे, उनके विचार किस प्रकार थे, ये देखो। Mister Hamel called French the most beautiful language in the world. According to him, it was the clearest and the most logical language. He wanted the people of French to guard it among themselves and never forget it. ये थी अंग्रेजी में, अब आते हैं हिंदी में, हमारी भाषा में आते हैं। मिस्टर हैमल ने कहा कि फ्रेंच इस दुनिया की सबसे खूबसूरत भाषा है तथा इनके अनुसार यह दुनिया की सबसे साफ और तार्किक भाषा है। उनका फ्रांस के लोगों से अनुरोध है कि वह इसे बचाकर रखें तथा कभी इतिहास में गुम न होने दें। क्लियर? क्लियर? चलो जल्दी quick revision. What did Mister Hamel teach the class in his last lesson? Mister Hamel ने अपने अंतिम पाठ में क्या पढ़ाया? तीन चीजें पढ़ाई थी भाई, ग्रामर, राइटिंग और हिस्ट्री, और वैल्यूज भी दी थी, दोनों अपन को पढ़ना है। Mister Hamel taught the class about grammar, then about writing, and finally a class in history. More than this, he made his students realize the importance of their mother tongue and taught them to take pride in their language. ठीक है, ये आपको फ्रेम करना है, ये आपको शीट में लिख के लाना है। चलो इसका अनुवाद देखते हैं ताकि आपको समझ में आए। मिस्टर हैमल ने अपने अंतिम पाठ में सभी को ग्रामर, उसके बाद राइटिंग और अंत में इतिहास का पाठ पढ़ाया। इन सभी के साथ ही उन्होंने सभी को अपनी मातृभाषा की महत्वपूर्णता ज्ञात कराई और उन्हें इस पर गर्व करना भी सिखाया। गर्व करना सिखाया, ये बहुत जरूरी बात थी। उन्होंने बताया कि इस पे गर्व करो, इसको गुम मत होने देना हमारी फ्रेंच भाषा को, सबसे सुंदर लॉजिकल क्लियर भाषा है ये। ठीक है, हो गया, चलें आगे चलें।
ये रहा, how different did Mister Hamel look that particular morning in the last lesson? How different did Mister Hamel look that particular morning in the last lesson? Mister Hamel बाकी दिनों से किस तरह अलग पहनावा करके आए थे? Mr. Hamel's dress on his last day in the school consisted of his beautiful green coat, frilled shirt, and a little black silk cap that he never wore except inspection and prize days. Hindi अनुवाद ये रहा आपके सामने। मिस्टर हैमल ने अपने अंतिम दिन एक खूबसूरत हरा कोट, अपनी जालीदार शर्ट तथा एक छोटी काली रेशम की टोपी पहनी थी, जो कि सिर्फ खास दिनों तथा इनाम वितरण के दिन ही पहनते थे। क्लियर? आगे चलें, चलें। ये रहा question, important question. How did Franz feeling about M Hamel and school change? फिर से, how did Franz feeling about M Hamel and school change? Franz के अपने स्कूल और एम हैमल के प्रति भावनाओं में कैसे बदलाव आया? ये रहा आपका आंसर जो आपको लिखना पड़ेगा। फ्रांस फीलिंग जरूरी नहीं है इसी तरह लिखो, बात समझो और उसे इंग्लिश में मन में बनाओ और हाथों से कलम से लिख दो। Franz feeling about M. Hamel and school changed as he was shocked when M. Hamel told the students about the order from Berlin and that it was the last French lesson. Franz forgot about his teacher's ruler scale. इस, इस रूलर का मतलब होता है scale and crankiness. Instead, he started liking M. Hamel as he was being separated from M. Hamel forever. His feelings toward his school also changed as he didn't want to give up his books and lesson as they seems to be like old friends. हो गया? याद हो गया? इसका हिंदी अनुवाद चाहिए? ये रहा। फ्रांस की भावनाएं एम हैमल और अपने स्कूल के प्रति तब बदल गईं जब उसे एम हैमल द्वारा बर्लिन के ऑर्डर जिसके तहत यह पता चला कि यह उनका आखिरी फ्रेंच का पाठ है। यह सुनकर फ्रांस मिस्टर हैमल के सख्तपन तथा उनके स्कूल के बारे में भूल, उनके स्केल के बारे में भूल गया और उसे एम हैमल बहुत पसंद आने लगे, क्योंकि अब उसके मन में यह बात थी कि वह एम हैमल से बिछड़ जाएगा। तथा उसके मन में अपने स्कूल के प्रति जो भावनाएं थीं उनमें भी बदलाव आया, क्योंकि अब वह अपनी किताबों को नहीं छोड़ना चाहता था। उसको अपनी किताबें पुराने मित्रों जैसी प्रतीत हो रही थी। पुरानी किताबें मित्रों जैसी प्रतीत हो रही थी, याद रखना। अपनी पुरानी किताबें अपने पुराने मित्रों जैसी प्रतीत हो रही थी, क्योंकि उसके बाद काफी समय से और उसे पसंद नहीं थी, है ना। Okay, he now sees his books which were which seems which seems like burden for him for, for him earlier now seems like old friends. याद हो गया हिंदी में? ये रहा। अब उसे उनसे बिछड़ना मंजूर नहीं था। आगे चलें।
What changes did the order from Berlin cause on school that day? Berlin के आदेश से उस दिन स्कूल में क्या बदलाव आए? The order from Berlin caused the French language to be stopped from being taught in the schools of Alsace and Lorraine from that day. It stated that only German will be taught in the schools from now onwards. अभी से उस दिन से एल्सेक और लॉरेन में कहा गया है कि वहां के स्कूलों में सिर्फ जर्मन पढ़ाई जाएगी। इस उसके बाद से इसका मतलब यह था कि मतलब था कि फ्रांसीसी शिक्षक एम हैमल को छोड़ना होगा। इसने बड़े ग्रामीणों को फ्रेंच में अंतिम पाठ के लिए स्कूल में भाग लेने का कारण बना दिया। यही कारण था कि वो सब आखिरी बेंच से बैठे मिले गए थे फ्रांस को। नेक्स्ट क्वेश्चन, जल्दी जल्दी, क्योंकि अपन ने पढ़ चुका है, मैं आपको बोर नहीं करूंगा। What had been put up on the bulletin board town hall के बाहर? क्वेश्चन सिर्फ इतना ही है, ये तो मैंने एक्स्ट्रा लिखा। What had been put up on the bulletin board, उस दिन बुलेटिन बोर्ड पर क्या छापा गया था? ये रहा आपका उत्तर। An order that had come from Berlin had been put up on the bulletin board. The order was that from the next day onwards, only grammar would be taught in the schools. Only German would be taught in the schools of Alsace and Lorraine. Only German would be taught in the schools of Alsace and Lorraine. The new teacher would join the school from following day. और वो जर्मन का टीचर था। एक आदेश जो कि बर्लिन से आया था वह बुलेटिन बोर्ड पर था। आदेश यह था कि अगले दिन से केवल जर्मन ही एल्सेक एंड लॉरेन के स्कूल में पढ़ाई जाएगी तथा जर्मन के लिए नया टीचर अगले दिन से स्कूल में शामिल हो जाएगा। मिस्टर हैमल चले जाएंगे। Next question, what did Franz notice that was unusual about the school that day? उस दिन फ्रांस ने अपने स्कूल में क्या असामान्य चीज देखी? ये रहा आपका उत्तर। Franz noticed many unusual things about school that day. First, normally when the school began, there was much commotion, commotion which was missing that day. Second, his teacher M. Hamel had worn his ceremonial clothes. Third, which was most unusual, the village people were sitting quietly on the last benches, which were usually empty on other days. This was the thing that made Franz that made Franz shocked and he was in confusion. यही बात थी कि फ्रांस शॉक हो गया था और उसके मन में कंफ्यूजन थी। फ्रांस ने उस दिन स्कूल के बारे में कई असामान्य बातें देखी। सबसे पहले आमतौर पर जब स्कूल शुरू होता था तो काफी हंगामा होता था, जो कि उस दिन नहीं था। दूसरा, उनके शिक्षक एम हैमल ने औपचारिक कपड़े पहन रखे थे। तीसरा, जो सबसे असामान्य था, गांव के लोग पीछे की बेंचों पर चुपचाप बैठे थे, जो आमतौर पर अन्य दिनों में खाली रहती थी। चलो चलो चलो, ये भी हो गया।
What was Franz expected to be prepared with for school that day? Franz को उस दिन किस पाठ की अपेक्षा थी? What Franz expected that he would face when he will face Mr. Hamel? What is the thing that Mr. Hamel told earlier that he would ask his students on this day? Franz को क्या लगा था कि स्कूल जाएगा और मिस्टर हैमल के सामने होगा तो उसे कौन से क्वेश्चंस मिलेंगे जो कि मिस्टर हैमल ने कहा था एक दिन पहले कि वह अपने बच्चों से पूछेंगे। Franz was expected to be prepared for school that day with his lesson on participles, Kridant. Mr. Hamel, his French teacher, had announced that he would question the class on participles, but poor Franz didn't know even the first word about them. Franz को उसके बारे में पहला अक्षर भी नहीं आता था। फ्रांस को उस दिन कक्षा में मिस्टर हैमल द्वारा पार्टिसिपल्स कृदंत के ऊपर प्रश्न पूछे जाने की अपेक्षा थी, परंतु फ्रांस को कृदंत के बारे में तनिक भी जानकारी नहीं थी। खत्म। और ये हमारे बच्चे, मेरे दोस्त, सारे मेरे दोस्त जिन्होंने लिखा था। इसी के साथ ही हमारी आज की क्लास खत्म होती है। अच्छा देखो, मैंने पिछले वीडियो के बाद जो कमेंट सेक्शन है वो देखा एंड मैंने देखा आपकी डेडिकेशन देखी, आपकी कमिटमेंट देखी। याद आया अपना वो पिछली क्लास का कमिटमेंट वो मैंने इसीलिए देखा दिया था आप लोगों को। आप सबकी कमिटमेंट देखने के बाद मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा आप लोगों को, ये मेरी खुद की भावना है एंड मैं ऐसे नहीं बोल रहा हूँ कि आप लोग भले ही बारहवीं की तैयारी कर रहे हो, बोर्ड की तैयारी कर रहे हो, जेई की कर रहे हो, NEET की कर रहे हो, किसी की भी कर रहे होगे ना, फिर किसी भी और एग्जाम की, मैं बता रहा हूँ आप उसमें ना क्लियर नहीं करके आओगे, आप आप तहलका मचा दोगे उसमें। सच बता रहा हूँ, देखा मैंने आपकी डेडिकेशन, आपकी कमिटमेंट देखी, सच में आप तहलका मचा के आओगे भाई, फोड़ डालोगे पूरा एग्जाम। ओके, इसी के साथ ही अपनी क्लास यहाँ खत्म होती है। This was me your friend, आपका दोस्त Bittu. Thank you for joining the class. Love you all. I will see you again. Bye bye.